हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे और आपके YouTube channel Vidhata nursing home gardening पे। मैं आज नर्सरी से दो गुआवा के प्लांट लेके आया हूँ और इन्हें मैं एज ए बोनसाई ग्रो करूँगा। इसके लिए मैंने बड़े साइज़ के पोट लिए हैं और पोट के बेस को मैंने पहले से तैयार कर लिया है। एक मेरा सीमेंट का पोट है और दूसरा मेरा वेस्ट पड़ा बकेट है जो 20 लीटर का केमिकल का आता है। हम अपने गुआवा प्लांट को नर्सरी बैग से निकाल लेंगे और उसे गमले में शिफ्ट कर लेंगे। मैंने मेरे अमरूद के प्लांट के लिए जो मिट्टी तैयार की है वो वेल ड्रेन है और उसमें मैंने पुरानी गोबर की खाद का मिक्स किया है ताकि उसे किसी भी प्रकार के न्यूट्रिशन की कमी ना रहे। अभी मैं गुआवा के प्लांट की रूट बॉल को नहीं छेड़ूँगा क्योंकि अभी ये ठीक मौसम नहीं है कि मैं इसकी रूट को भी प्रून करूँ। अभी मैं सिर्फ इसे बड़े पोट में ही शिफ्ट करूँगा। और जो मेरे गुआवा प्लांट है वो यहाँ की फेमस वैरायटी हिसार सफ़ेदा अमरूद के नाम से फेमस है, उसी के प्लांट है। इसके जो अमरूद होते हैं वो खाने में बड़े ही टेस्टी होते हैं। मैं इन्हें एज ए बोनसाई डेवलप करूँगा मेरे टेरेस गार्डन में और मैं ट्राई कर रहा हूँ कि गमले में भी अमरूद के प्लांट से अमरूद लिए जाए। सीज़न में दो बार guava plant fruit produce करता है, एक बार गर्मियों में और एक बार सर्दियों में। गर्मियों में थोड़े कम होते हैं और सर्दियों में ज़्यादा होते हैं। हम इन्हें साल में सर्दी स्टार्ट होने से पहले प्रून कर सकते हैं या फिर गर्मी स्टार्ट होने से पहले भी प्रून कर सकते हैं। आप हर गुआवा प्लांट को जो आपके पोट में है उसे साल में दो बार फर्टिलाइज़र दें अच्छे से, जिसमें वर्मी कंपोस्ट और काउडंग केक दोनों में से किसी एक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं वेट करूंगा कि मेरे प्लांट अच्छे से ग्रो करें और ग्रो होने के बाद अगली अपडेट मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। आज तो मैंने सिर्फ इन्हें शिफ्ट किया है बड़े साइज़ के पोट में। जब हम प्लांट को कंप्लीट शिफ्ट कर लेंगे तब एक बार के लिए हम इनमें अच्छे से पानी डाल देंगे। गुआवा प्लांट को डेली पानी की नीड होती है गर्मी के सीज़न में। आप इनमें अच्छे से पानी डाल के इन्हें सेमी शेड एरिया में रखें ताकि ये किसी भी प्रकार के शोक में ना जाए। आगे की अपडेट लेने के लिए आप मेरे चैनल को फॉलो करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। धन्यवाद।